नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल ए बी क्लासेस में आपका स्वागत है। आज का सब्जेक्ट है Design of Machine Element, जिसके अंदर आज मैं समझाने वाला हूं coupling का इंट्रोडक्शन। Coupling के इंट्रोडक्शन में आज मैं समझाऊंगा coupling की डेफिनेशन, coupling के यूज करने का पर्पज, coupling का क्लासिफिकेशन और coupling के टाइप्स। यदि आप इस सब कुछ समझना चाहते हैं तो वीडियो पूरा देखें, जो भी मैं समझा रहा हूं उसको ध्यान से सुने और वीडियो पसंद आता तो वीडियो को लाइक भी करें। अब चलते हैं आज के टॉपिक को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर जो डेफिनेशन लिखी हुई है इसको पढ़कर भी आप समझ सकते हैं, लेकिन मैं अपने तरीके से इस डायग्राम के थ्रू समझाने की कोशिश करूंगा, आप सिर्फ ध्यान से सुने। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एक मोटर बनी हुई है। क्या बनी हुई है? मोटर। इधर आप देख सकते हैं एक पंप लगा हुआ है। क्या लगा हुआ? पंप। इस मोटर के मोटर के थ्रू हमें क्या करना है, इस पंप को चलाना है। तो कैसे चलाएंगे ध्यान से सुने। यहां पर देखते हैं मोटर लगी हुई, इसकी खुद की एक शाफ्ट होती है जो इस मोटर के थ्रू वह रोटेट करती है। तो यहाँ पर एक शाफ्ट लगी वह मोटर की खुद की शाफ्ट होती है। यहाँ पर एक पंप लगा हुआ है तो पंप की भी खुद की एक शाफ्ट होती है, लेकिन पंप की शाफ्ट को घुमाने के लिए हमें क्या करना पड़ता है, मोटर की जरूरत पड़ती है। तो हमें मोटर की जरूरत पड़ेगी, लेकिन मोटर की खुद की अलग शाफ्ट है और पंप की भी खुद की अलग शाफ्ट है। तो हमने क्या किया है, जो हमारी मोटर की शाफ्ट है और पंप की शाफ्ट है, एक दूसरे को कनेक्ट करने के लिए, एक दूसरे को जोड़ने के लिए हमने एक डिवाइस यूज की, जिसे हम बोलते हैं मशीन का एक पार्ट। ठीक है, तो यहाँ पर आपको वो पार्ट दिख रहा होगा। इस पार्ट को हमने क्या किया, इस पार्ट के दो भाग होते हैं। एक भाग को हमने क्या किया, मोटर की शाफ्ट के एक एंड पर पे कस दिया और पंप की शाफ्ट के एक एंड पे कस दिया। फिर इस पार्ट को नट बोल्ट की सहायता से जोड़ दिया। अब जोड़ने का पर्पज आपको समझ में थोड़ा थोड़ा आ रहा होगा। क्या पर्पज हुआ कि अब हम यदि मोटर को चालू करेंगे तो चालू होते ही मोटर की शाफ्ट घूमेगी, मोटर की शाफ्ट घूमेगी तो हमारी पंप की शाफ्ट भी घूमने लगेगी। ठीक है, क्या होगी, पंप की शाफ्ट भी घूमने लगेगी। तो आपको ये जो पार्ट बीच में कनेक्ट हुआ इसका पर्पज समझ में आ गया होगा। ठीक है, इस जो बीच का पार्ट है इसी को हम क्या बोलते हैं, coupling बोलते हैं। क्या बोलते हैं, coupling. तो coupling का पर्पज क्या हुआ, पहला तो पर्पज हुआ है कि कोई भी मशीन की डिवाइस है, अगर हमें एक मशीन से दूसरी मशीन की शाफ्ट को हमें कनेक्ट करना है तो हम इस coupling के थ्रू शाफ्ट को कनेक्ट कर सकते हैं। दो अलग-अलग पार्टों की शाफ्टों को एक दूसरे से कनेक्ट कर सकते हैं हम coupling के थ्रू। ठीक है, दूसरा क्या हुआ, कनेक्ट करने का पर्पज क्या हुआ, कनेक्ट करने से क्या होता है, हम मशीन के एक पार्ट से किसी दूसरे पार्ट में पावर ट्रांसमिट कर सकते हैं। यहाँ पर पावर ट्रांसमिट करने का मतलब होता है कि जो ये मोटर की शाफ्ट घूमेगी इसके साथ हम पंप की शाफ्ट को भी घुमा सकते हैं, या कोई अदर भी पार्ट है मशीन का जिसको मुझे घुमाना है। ठीक है, एक शाफ्ट के थ्रू दूसरी शाफ्ट को घुमाना है तो भी हम क्या कर सकते हैं, coupling के थ्रू घुमा सकते हैं, जिसे हम नॉर्मल भाषा में बोलते हैं पावर को ट्रांसमिट करना।
इसके अलावा और भी पर्पज होते हैं, जैसे कई बार क्या होती है, शाफ्ट लंबी होती है तो उसका खुद का वेट होता है, तो मिसअलाइनमेंट ना हो, वह खुद के वेट के कारण नीचे झुक ना जाए, उसके पर्पज से भी हम क्या करते हैं, बीच में हम क्या coupling को कनेक्ट कर देते हैं। वो पावर तो ट्रांसमिट हो रही है और घूमती भी रहेगी, लेकिन उसका जो खुद का लोड है वह बियर कर सकती कौन, coupling बीच में फिक्स कर देंगे तो। इसके अलावा क्या होता है, जो शाफ्ट का पर्पज है कि जो हमारे मोटर में जो भी झटके, जो वाइब्रेशन होती है उसके कारण झटके लग सकते हैं शाफ्ट के घूमने के कारण तेजी से, अगर वो लंबी है तो उसके, उसको भी उस, इससे, इस coupling के थ्रू रोका जा सकता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं coupling का पर्पज क्या है, जो डेफिनेशन में लिखा, लिखा हुआ है उसको मैंने बहुत अच्छे से एक्सप्लेन कर दिया है, आपको समझ में आ गया होगा। अब कई बार क्या होता है एग्जाम में हमें अगर डायग्राम के थ्रू समझाना तो कैसे समझाएं, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये दिख रहा है मोटर ये बनी हुई है जो यहाँ पर हम एरो चला रहे हैं। इस तरफ का डायग्राम बनाने का पर्पज ये है कि आप इसको एग्जाम में बना सकें, क्योंकि टू डी नॉर्मल डायग्राम। यहाँ पर मोटर लगा के दिखा दें, इधर फैन वगैरह है, पंप लगा हुआ है, जो भी हम यहाँ पर जो भी फैन वगैरह है इसको घुमाना है तो हमने क्या किया, फैन की शाफ्ट हो गई, इधर इधर मोटर की शाफ्ट हो गई, और दोनों को एक coupling के थ्रू यहाँ कनेक्ट करके दिखा दिया है। और जो याद रखें, <clears throat> जो हमारा मोटर है इसको हम बोलते हैं ड्राइविंग मेंबर। क्या बोलते हैं, ड्राइविंग मेंबर। और जो इधर फैन लगा हुआ है जिसके थ्रू हम जो, जो घूम रहा है इसको बोलते हैं ड्रिवन मेंबर। तो ड्राइविंग मेंबर को ड्रिवन मेंबर से कनेक्ट करने के लिए हमने क्या किया, एक coupling का यहाँ पर यूज कर लिया, जिससे हमने के मोटर की शाफ्ट और फैन की शाफ्ट को कनेक्ट कर दिया coupling के थ्रू। बस हमें ये डायग्राम बना देना है, ठीक है, और यहाँ पर डेफिनेशन लिख देना है। इसके अलावा हमें इसके पर्पज लिखना है कि इसका पर्पज क्या होता है, तो कैसे लिखेंगे आगे मैं बता देता हूँ। अब यदि इसका पर्पज क्या लिखने को आता तो कैसे लिखेंगे, ये क्वेश्चन दिमाग में आता। तो मैंने यहाँ पर कुछ पॉइंट लिख रखे हैं, उससे आप अच्छे से लिख सकते हैं। समझ में आने के बाद भी कई बार ऐसा लगता है कि कैसे लिखें, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो मैंने फर्स्ट पॉइंट लिख रखा है, जिसका मतलब है कि हमारा जो फर्स्ट जो पर्पज होता है शाफ्ट को क्या करना, कनेक्ट करना, एक यूनिट किसी मशीन के डिवाइस से, एक यूनिट से किसी दूसरे यूनिट के पास, जिससे हम पावर को ट्रांसमिट कर सकें। ऐसे दूसरा पॉइंट में लिखा मिसअलाइनमेंट को रोकने के लिए। मिसअलाइनमेंट जो भी उनके जॉइंट होते हैं, जो अगर शाफ्ट लंबी वगैरह है उससे क्या होता है, उसका मिसअलाइनमेंट सही से हो उनका और शाफ्ट सही से रोटेट हो सके, उसके लिए भी हम बीच में कई बार लगा देते हैं किसको, जो हमारी coupling है। इस तरह देखा to reduce the transmission of shock load, जो मतलब उसकी जो वाइब्रेशन का जो लोड वगैरह होते हैं उनको भी क्या कर सके, मतलब जो भी ये शाफ्ट के जो रिड्यूस कर सके, कम कर सके, उसके लिए भी हम क्या करते हैं, coupling का यूज करते हैं। इसके बाद to reduce protection against overload, और ओवरलोड को भी कम करने के लिए हम इसका यूज करते हैं, क्योंकि शाफ्ट में लोड ना आए इसके लिए हम बीच में क्या कर देते हैं, कहीं ना कहीं हम coupling का यूज कर लेते हैं। तो इस तरह ये यूज की पर्पज है, अगर कई बार लिखने को आते हैं तो आप लिख सकते हैं। अब इसके चलते हैं आगे क्लासिफिकेशन की ओर। क्लासिफिकेशन से मैं, मैं कुछ और भी दिखाना चाहता हूँ कि जो, जो coupling होती है वो किस टाइप की दिखती है। तो यहाँ पर कुछ coupling के मैंने डायग्राम लिए हुए हैं, देख सकते हैं आप। जैसे स्लिप coupling बनी हुई है, मप coupling है, फ्लेंज coupling है, फ्लेक्सिबल coupling है, यहाँ पर ओल्डहम्स coupling दिख रहा है, यूनिवर्सल coupling है, गियर coupling है, फ्लूइड coupling. ये कुछ मैंने coupling के एग्जांपल लिए सिर्फ दिखाने के लिए कि किस तरह की coupling दिखती है, किस तरह से इनसे कनेक्ट कर सकते हैं। जैसे ये दिख रहा है आपको यूनिवर्सल coupling, तो इधर से एक शाफ्ट लगा सकते हैं, एक इधर से भी लगा सकते हैं। इस तरह भी दो हिस्से होते हैं। इस तरह क्या कर सकते हैं, इसमें ये की के लिए बे, की के लिए बे दिया रहता है कि वे जिसमें क्या कर सकते हैं, शाफ्ट कनेक्ट करके उसको हम टाइट कर सकते हैं। इस तरह कुछ coupling होती है, आप देख सकते हैं कहीं अगर आपको देखने को मिलती है किस तरह की coupling दिखती है। अब चलते हैं क्लासिफिकेशन की ओर। अब नॉर्मल इसकी क्लासिफिकेशन देखें जी तो एक टू टाइप से इसको क्लासिफाई किया जाता है। पहला होता है परमानेंट coupling, दूसरा होता है टेम्परेरी coupling. अब परमानेंट coupling और टेम्परेरी का आप नॉर्मल मतलब समझते हो। परमानेंट का मतलब होता है जब coupling शाफ्ट के साथ परमानेंट फिक्स रहती है, वह कौन सी होती है, परमानेंट coupling. लेकिन उस शाफ्ट को परमानेंट फिक्स नहीं रहती है शाफ्ट के साथ, तो वह कौन सी होती है, टेम्परेरी coupling. टेम्परेरी coupling अगर क्लच को माने तो क्लच कैसा टेम्परेरी coupling की तरह काम करता है, ये आप समझ लें। बस लेकिन जी classification coupling का ज्यादा नहीं पूछा जाता है, लेकिन हमें टाइप्स, टाइप्स अभी बताऊंगा तो वो जरूर हमें लिखना है कि कौन कौन से टाइप्स होते हैं। यहाँ requirements of good shaft coupling की, की रिक्वायरमेंट क्या होती है, ठीक है। तो इस क्या कहता है, it should be easy to connect और डिस्कनेक्ट, मतलब शाफ्ट को आसानी से कनेक्ट और डिस्कनेक्ट किया जा सकता है, मतलब उसको आसानी से जोड़ा जा सकता है, उसको अलग किया जा सकता है। जैसे सेकंड में लिखा है, इस, इससे क्या होता है, जो पावर को सेकंड पार्ट में आप लिखा हुआ है देखेंगे, इससे क्या आसानी से हम एक शाफ्ट से दूसरे शाफ्ट में पावर को ट्रांसमिट कर सकते हैं विदाउट किसी लॉस के, जिसका मतलब होता है एक शाफ्ट से हम किसी दूसरी शाफ्ट को घुमा सकते हैं बिना स्पीड के लॉस किए। इस तरह नेक्स्ट में लिखा it should hold the shaft in perfect alignment, मतलब जो दो शाफ्टों को अगर हम जोड़ रहे हैं तो उनकी एक जैसे अलाइनमेंट, एक ही पॉइंट पर सही कनेक्ट होते हैं और एक परफेक्ट अलाइनमेंट में हम उसको कनेक्ट कर सकते हैं। इस तरह reduce the transmission of shock load, जो झटके लगते हैं एक दूसरे, मतलब शाफ्ट एक दूसरे जब अगर डायरेक्ट मूव कराएंगे तो झटके भी शाफ्ट में लगते हैं, जो मूवमेंट होता है, लेकिन वह मूवमेंट ना हो, उसमें नीचे ऊपर जो झटके नहीं लगे उस वह भी इस, इसके कारण क्या होता है, परफेक्ट मूवमेंट होता है विदाउट किसी जो लोड होता है उस लोड के, है, क्योंकि यह क्या करती है, लोड को रिड्यूस कर देती है। अब चलते हैं इसके टाइप्स को समझ लेते हैं। अब ये types of coupling के नाम लिखे हुए हैं उसको मैं एक बार समझा देता हूं। जैसे कि लिखा है, फर्स्ट होती है रिजिड coupling, कौन सी होती है, रिजिड coupling, और सेकंड होती है फ्लेक्सिबल coupling. रिजिड coupling का मतलब होता है, इसको हम संरेखीय मतलब बोलते हैं इसे अलाइनमेंट में, मतलब लीनियर डायरेक्शन में क्या कर सकते हैं, किसी शाफ्ट को परफेक्ट विथ अलाइनमेंट कर सकते हैं, कनेक्ट कर सकते हैं, जिससे हम अच्छे से पावर ट्रांसमिट कर सकें। अभी रिजिड coupling कुछ टाइप्स की होती है, स्लीप और मप coupling हो गई, क्लैंप और कंप्रेसिव coupling हो गई, फ्लेंज coupling हो गई। इसमें से जो भी पूछी जाती है एग्जाम में उनको, उनके ऊपर मैं सेपरेट वीडियो लेकर आऊंगा विथ डायग्राम, उसको समझाऊंगा भी, उसकी डिजाइन भी बताऊंगा, जिससे आप न्यूमेरिकल सॉल्व कर सकें, उस पर न्यूमेरिकल भी बताऊंगा।
नेक्स्ट होती है फ्लेक्सिबल coupling. फ्लेक्सिबल coupling का मतलब होता है इसको लेटरल किसी भी डायरेक्शन में मूव करा के हम क्या कर सकते हैं, उसको जोड़ सकते हैं, किसी एंगल पर भी उसको जोड़ सकते हैं घुमा के, ठीक है। तो वह होती है फ्लेक्सिबल coupling. अब यहाँ पर फ्लेक्सिबल coupling जैसे कि बुश पिन टाइप की होती है, यूनिवर्सल coupling होती है, ओल्डहम्स coupling. अब जैसा मैं बता चुका हूँ, जितने भी टाइप्स की यहाँ पर coupling लिखी हुई हैं जो एग्जाम में पूछी जाती हैं उन पर मैं सेपरेट वीडियो बनाऊंगा, क्योंकि यहाँ पर इन सबको मैं एक्सप्लेन नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि खुद मैं उन पर सेपरेट वीडियो बनाने वाला हूँ विथ डिजाइन, और उनके ऊपर न्यूमेरिकल भी बताऊंगा यदि न्यूमेरिकल पूछे जाते होंगे। जो भी मैंने समझाया, यदि आपको वीडियो पसंद आया हो, coupling क्या होती है, क्या पर्पज है, सबको समझ में आया हो तो वीडियो को लाइक कर दें। Design of Machine Elements के मैं मैक्सिमम वीडियो डाल चुका हूँ, आप देखना चाहते हैं तो मैंने एक playlist बना रखी है Design of Machine Elements के नाम से, उसमें जाकर आप देख सकते हैं। और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सब मैक्सिमम वीडियो की लिंक भी दी है, वहां पर भी देख सकते हैं। ऐसे फ्रेंड्स हैं जो वीडियो देखते हैं लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो प्लीज आप भी चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पर क्लिक कर लें, जिससे कि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच सके। Thank you friends.